नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में कवर करेंगे ईसीएस माल्टा टी टेन का मैच नंबर 61 व 62 खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों, यह मुकाबला gzz vs goz की टीमों के बीच में खेला जाएगा और इस वीडियो में आपको संपूर्ण एनालिसिस मिलेगा, तो वीडियो रहेगा आपके लिए इंपॉर्टेंट, वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना। तो दोस्तों, इस मैच का वेन्यू रहेगा मनसार स्पोर्ट्स क्लब मनसार माल्टा में यह मुकाबला खेला जाएगा। अगर पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो दोस्तों एक बैलेंस विकेट है और इस विकेट के ऊपर एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो पेसर गेंदबाजों को मिलती है। और इस स्कोर की बात की जाए तो 85 के अराउंड आप अपना और स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकते हो, इसी के अराउंड आपको और स्कोर है वो बनता हुआ नजर आ जाएगा। बाकी दोस्तों, इस वेन्यू की और इस मैच की जो भी final team, final suggestion, pitch report रहेगी वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल वो दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। जो भी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, मेगा कॉन्टेस्ट जीएल टीम के कॉम्बिनेशन रहेंगे, प्रोबेबल प्लेइंग 11 रहेगी, साथ साथ दोस्तों जो कंफर्म बैटिंग ऑर्डर रहेगा वो दोनों आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगे। तो टेलीग्राम चैनल वो दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा दोस्तों। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकती हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी gzz की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना, और यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। gzz की टीम ने इस सीजन 8 मैचेस खेले, 4 मैच वॉन किए, 2 मैच इन लॉस किए और 2 मैच इनके नो रिजल्ट रहे हैं। और इस टीम की तरफ से महबूब अली वो आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं। हालांकि लास्ट के 2 मैच में महबूब अली की फॉर्म इतनी अच्छी नहीं रही है, लेकिन ओपन करवाने के लिए आते हैं, प्लस आपको बॉलिंग डाल के देंगे और उससे पहले फॉर्म भी काफी लाजवाब रही है। इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मैच में रहेगी। महबूब अली को आप स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। एजाज अहमद भी आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाने के लिए आ रहे हैं, लेकिन दोस्तों एजाज अहमद की फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चल रही है, लेकिन मिस एंड हिट टाइप के प्लेयर है, ओपन करवाने के लिए आएंगे, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग लगा के दे सकते हो। तो जीएल के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकती हो। मिचेल दास की बात की जाए तो दोस्तों ओवरऑल टी टेन में 10 की ओर से रन करवाते हैं और इस सीजन इनकी फॉर्म इतनी अच्छी नहीं रही है और मिचेल दास का बैटिंग ऑर्डर भी कंफर्म नहीं रहेगा, तो ओनली जीएल कवर करके चलो स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। अदनान अनवर है, लास्ट मुकाबले में 14 बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में 1 बनाया, प्लस एक ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला। लेकिन दोस्तों स्टार्टिंग वाले मैच में 74 रन की भी इनिंग खेल के आज के टॉप ऑर्डर में आपको बैटिंग करवा के देंगे। ये भी एक हार्ड हिटर प्लेयर है, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग लगा के दे सकते हैं। तो अदनान अनवर को आप जीएल के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। बिलाल खान लास्ट मुकाबले में फ्लॉप नजर आए, सेकंड लास्ट मुकाबले में 9 बनाए, प्लस 2 ओवर की बॉल डालते हुए 3 विकेट निकाले।
थर्ड लास्ट मुकाबले में अठारह बनाए प्लस दो ओवर की बॉल डालते हुए दो विकेट निकाल के दिए। बिलाल खान की फॉर्म अच्छी चली, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। मिजाज जावेद है दोस्तों, लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला, सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग और बॉलिंग दोनों का मौका नहीं मिला और उससे पहले एक ही मैच में एक विकेट निकाल के दिए, बाकी ऑलमोस्ट सभी मुकाबलों में फ्लॉप रहे हैं। जावेद आपके लिए जीएल में इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक से दो ओवर की बॉलिंग आपको डाल के देंगे। बाकी दोस्तों आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी जरूर से कवर करके चल सकती हो। जिसन खान है, लास्ट मुकाबले में बारह, सेकंड लास्ट मुकाबले में छब्बीस रन की इनिंग खेली और टी टेन में तीस की ओर से रन करवाते हैं और इस मैच में जिसन खान आपको टॉप ऑर्डर में भी बैटिंग करवा के दे सकते हैं, तो एक ट्रंप कार्ड पिक आपके लिए रहेगी, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकती हो। फाजिल रहमान है, लास्ट मुकाबले में बत्तीस रन की इनिंग खेली प्लस एक पॉइंट दो ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला। सेकंड लास्ट मुकाबले में पंद्रह बनाए प्लस दो ओवर की बॉल डाली, एक विकेट निकाल के दिया। उससे पहले भी फाजिल रहमान की फॉर्म अच्छी रही है, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मैच में रहेगी, जरूर से कवर करके स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। सोआब अफरीदी है, लास्ट मुकाबले में विकेट मिला, सेकंड और थर्ड लास्ट मुकाबले में देखो तो दोस्तों एक और दो विकेट निकाल के दिए, कंप्लीट आपको एक से दो ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। सोआब अफरीदी आपके लिए इंपॉर्टेंट एवं ट्रंप कार्ड पिक इस मैच में रहेगी, स्मॉल लीग में आप जरूर से कवर करके चल सकती हो। शाकिर अफरीदी है, इनको दोस्तों इतना अच्छा विकेट इस सीजन नहीं मिले, लेकिन बॉलिंग आपको कंफर्म एक से दो ओवर की डाल के देंगे, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चल सकती हो। टी समराइज है, बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा, फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है तो सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क आप अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। बाकी दोस्तों gzz की टीम की तरफ से अगर बेंचेज में कोई भी अपडेट मिलेगी तो वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो केवल सौ लाइक का टारगेट है, मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और फाइनल टीम फाइनल सजेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी gzz की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो गौतम दत्ता इस टीम की तरफ से आपको ओपन करवाते हुए नजर आ सकते हैं। इस सीजन देखो तो गौतम दत्ता की फॉर्म इतनी अच्छी नहीं रही है, लेकिन ओवरऑल टी टेन में ये बारह की ओर से रन करवाते हैं। ये हार्ड हिटर प्लेयर कभी भी बड़ी इनिंग लगा के दे सकते हैं, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में आप जरूर से कवर करके चल सकती हो। दर्शित पटनायकर है दोस्तों, लास्ट मुकाबले में दो, सेकंड लास्ट मुकाबले में चौदह और थर्ड लास्ट मुकाबले में बारह रन की इनिंग खेल की दी। ओवरऑल टी टेन में बाईस के ओर से रन करवाते हैं। एक ऑरेंज पिक आपके लिए पटनाकर रहेगी, चाहो तो स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। जोसमोन पोल्सन है दोस्तों, लास्ट मुकाबले में उन्होंने बाईस रन की इनिंग खेली, सेकंड और थर्ड लास्ट मुकाबले में फ्लॉप नजर आए, लेकिन उससे पहले हर मैच में ट्वेंटी प्लस रन की एक और इस इनिंग आपको कंटिन्यू खेल के दे रहे थे। पोल्सन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आप अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। इंडिका प्रेरा भी आपको एक और सा प्रदर्शन कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं, टॉप ऑर्डर में आपको बैटिंग करवा के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मैच में रहेगी, तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। सिंथेल राज है दोस्तों, लास्ट मुकाबले में नौ, सेकंड लास्ट मुकाबले में दस और थर्ड लास्ट मुकाबले में एक रन की इनिंग के लिए फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है। सिंथेल राज को आप अपने जीएल के कॉम्बिनेशन में कवर करके चल सकते हो। बाकी स्मॉल लीग में आप चाहो तो ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले लेना।
वसीम अब्बास है, लास्ट मुकाबले में फ्लॉप, सेकंड लास्ट मुकाबले में दो विकेट, थर्ड लास्ट मुकाबले में अठारह बनाए, प्लस दो ओवर की बाउंड्री विकेट नहीं मिला। लेकिन दोस्तों वसीम अब्बास है वो एक एक्सपीरियंस प्लेयर है, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मैच में रहेगी। स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। अभिलेश है, लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला, सेकंड लास्ट मुकाबले में भी एक विकेट निकाला, उससे पहले भी काफी अच्छा इनका प्रदर्शन इस सीजन रहा है। तो अभिलेश आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में रहेगी, तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। डिमेश टोना है, लास्ट मुकाबले में प्ले करने के लिए बैटिंग में अपना खाता नहीं खोल पाए, रिस्की पिक रहेगी, ओनली जीएल कवर करके चलो। स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। स्टीव रॉय है, लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाले, सेकंड थर्ड और फोर्थ लास्ट मुकाबले में विकेट लस रहे। उससे पहले भी दोस्तों देखोगे तो एक मैच में दो विकेट और एक मैच में एक विकेट निकाल के दिए। संथीव रॉय आपके लिए एक रिस्की पिक इस मैच में रहेगी, लेकिन दोस्तों बॉलिंग आपको कंफर्म दो ओवर की डाल के देंगे, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकती हो। मोहम्मद रफीक है, लास्ट मुकाबले में विकेटलेस, सेकंड और थर्ड लास्ट मुकाबले में विकेटलेस, लेकिन दोस्तों उससे पहले एक मैच में दो विकेट और एक मैच में एक विकेट निकाल के दिए, कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डाल के देते हैं। इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। अजेश एंटोनी है, लास्ट मुकाबले में विकेटलेस, सेकंड और थर्ड लास्ट मुकाबले में विकेटलेस, लेकिन स्टार्टिंग के मैचेस में दो मैचेस में एक एक विकेट और एक मैच में दो विकेट भी निकाल के दिए। दो ओवर की कंफर्म बॉलिंग आपको अजेश एंटोनी डाल के देंगे और मोस्टली ओवर है वो डेथ के ओवरों में करवाते हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। जीएल के कॉम्बिनेशन में आप जरूर से कवर करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों जी और जेड की टीम की तरफ से अगर बेंचेज में भी कोई भी अपडेट मिलेगी तो वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और कुछ अपने कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे विक्की सेक्शन में। संथिल राज आपको नंबर पांच पे बैटिंग करवा के दे रहे हैं, फॉर्म भी अच्छी चल रही है, हर मैच में आपको मोस्टली ट्वेंटी प्लस रन करवा के दे रहे हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मैच में रहेगी। स्मॉल लीग में आप जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। आई अहमद की फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है, बैटिंग ऑर्डर भी थोड़ा सा नीचे रहेगा, तो ओनली जीएल कवर करके चलना इस मैच में। स्मॉल लीग में आप चाहो तो ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। बैटिंग ऑर्डर में बात कीजिए, जे पोल्सोन है दोस्तों, एक और इसका प्रदर्शन आपको हर मैच में कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। वसीम अब्बास का थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर जरूर से नीचे रहेगा, लेकिन दोस्तों बॉलिंग आपको कंफर्म दो ओवर की डाल के देंगे, फॉर्म अच्छी चली है इस मैच में। चाहो तो स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में वसीम अब्बास को आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। इंडिका परेरा भी आपको नंबर चार पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, लेकिन दोस्तों फॉर्म इतनी अच्छी नहीं रही है, तो ओनली जीएल ट्राई करके चला। बाकी मिस एंड हिट टाइप के प्लेयर है, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग लगा के दे सकती है, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में आप जरूर से कवर करके चल सकती हो। जी दत्ता है ओपन करवाने के लिए आते हैं, लेकिन दोस्तों इस सीजन फॉर्म इतनी अच्छी नहीं रही है, लेकिन इस मैच में एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी अगर जी ओ जेड का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है उस कंडीशन में। अगर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में जी दत्ता को ड्रॉप करके आप अपनी टीम में आई परेरा को भी कवर करके चल सकती हो। आई परेरा भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। वहीं बात की जाए दोस्तों पटनायक की, तो रिस्क की पिक रहेगी, ओनली जीएल कवर करके चला, स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करके चल सकती हो। एम दास भी आपके लिए इस मैच में रिस्की रहने वाले, तो एम दास को भी आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। ऑलराउंडर सेक्शन में बात कीजिए दोस्तों, महबूब अली आपको ओपन प्लस आपको कंफर्म बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। ए अनवर भी आपको काफी अच्छा करवा के दे रहे हैं, फॉर्म अच्छी चलिए, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। सुशील कुमार लास्ट मुकाबले में अवेलेबल नहीं थे, अगर दोस्तों इस मैच में अवेलेबल रहते हैं तो आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग में भी अच्छा खासा बैकअप देंगे, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से ट्राई करके चल सकती हूँ। एफ रहमान हो गया, आपको तीन से चार सॉरी गाइज दो ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डाल के देंगे, थोड़ा सा टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के देंगे, फॉर्म भी अच्छी चली है तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन भी एफ रहमान को ट्राई करके चल सकती हूँ। एस अफरीदी आपको लगातार एक ओवर इसका प्रदर्शन कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं, कंप्लीट आपको दो ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, हालांकि थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा लेकिन हार्ड हिटिंग बैटिंग कर लेते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। जीएल के कॉम्बिनेशन में चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी एस अफरीदी को आप ट्राई करके चल सकती हो। डी टोना है, रिस्की रहेंगे, सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले लेना। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए बिलाल खान इंपॉर्टेंट एवं ट्रंप कार्ड पिक जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन वो अपनी टीम में ट्राई करके चला, आपको नंबर चार या नंबर पांच पे बैटिंग प्लस कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। अजेश एंटोनी भी आपको काफी अच्छा करवा के दे रहे हैं, कंप्लीट आपको दो ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं, डेथ के ओवरों में बॉलिंग करवाते हैं और आपको मोस्टली विकेट निकाल के दे रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। अभिलाष कैल्टाइल है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों, कंप्लीट आपको चार सॉरी गाइस दो ओवर की बॉलिंग डाल के देने हैं, तो डेफिनेटली आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। एस रोई को जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चलना, बाकी दोस्तों आप चाहो तो यहाँ पे एस रोई को भी अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो, ये भी आपको कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डालती हुई नजर आ जाएंगे। मोहम्मद रफीक को ओनली जीएल कवर करके चलना, स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। एम जावेद हो गए, एस अफरीदी हो गए, दोनों रिस्क ही रहेंगे, दोनों को आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कीजिए, उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, final team, final pitch report, playing 11 सब कुछ मिलेगा आपको इस टेलीग्राम चैनल पे, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा टेलीग्राम आपके लिए, जरूर से ज्वाइन कर लेना, बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकती हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो दोस्तों इस मैच में मोस्टली तीन चॉइस आपके लिए बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन की रहेगी। महबूब अली हो गया, साथ साथ एफ रहमान हो गया, साथ साथ बिलाल खान, इन प्लेयरों को आप स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। फिलहाल के लिए दोस्तों देखो तो बिलाल खान को कैप्टन वाइस कैप्टन है वो महबूब अली को ट्राई करके चलाओ। अगर आप दोस्तों यहां पर चाहो तो महबूब अली को कैप्टन वाइस कैप्टन है वो बिलाल खान को भी ट्राई करके चल सकती हो। अगर आप यहां चाहो तो एफ रहमान को भी सीवीसी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट इस मैच में रहने वाले हैं। वहीं दोस्तों अब्बास है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन वो ट्राई करके चल सकती हूँ। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है।
जो भी फाइनल टीम रहेगी आफ्टर टॉस व लाइनअप के बाद आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को like comment and share subscribe जरूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद जय भारत।